नमस्कार। उधार दिए पैसे वापस कैसे लें, और स्पेशली दोस्तों को और रिश्तेदारों को। यह अधिकतर लोगों की प्रॉब्लम है और अधिकतर यही कहते हैं सर सबसे बड़ी हमें प्रॉब्लम तब आती है जब हम किसी रिश्तेदार या किसी दोस्त को पैसे उधार देते हैं उनकी मुश्किल समय में, और जब वह समय पर नहीं लौटाते हैं तब उनसे पैसे मांगना होना तब सबसे बड़ी मुश्किल आती है। पैसे मांगे तो रिश्ता टूटता है, दोस्ती का रिश्ता टूटने का डर रहता है और रिश्तेदार से व्यवहार बिगड़ने का डर रहता है। देखिए एक बात, ये तो फैक्ट है कि मुश्किल समय में आप अपने दोस्त की मदद कीजिए, आप अपने रिश्तेदार की मदद कीजिए, करनी चाहिए। इफ़ यू आर कैपेबल, आप सक्षम हैं तो आप अपने दोस्त की मदद करें, आप अपने रिश्तेदार की मदद करें, बिल्कुल करें। और रिश्तेदार और दोस्त को भी समझना चाहिए कि जब टाइम हो जाए ना, जितने टाइम के लिए आप पैसे लो वो टाइम पर, समय पर पैसे लौटा दे। ऐसी सिचुएशन ना आने दे कि सामने वाले को पैसे मांगने पड़े और आप फिर पैसे दो। यह तो होती है कोई बात कि बिना कहे आप वापस पैसे लौटा। लेकिन दिक्कत तब आती है जब कोई रिश्तेदार और जब कोई दोस्त पैसे मांगने पर भी आनाकानी करता है। बहुत से लोग ये भी सोचते हैं, पैसे तो दे देते हैं, ये भी सोचते अरे यार उससे पैसे कैसे मांगू यार, अब रिश्तेदार रह गया, अच्छा सर, अब रिश्तेदार मन में सोचते हैं यार रिश्तेदार से पैसे कैसे मांगे यार, वो तो कुछ कह ही नहीं रहे यार पैसे देने के लिए, अब कैसे मांगे। अंदर ही अंदर उनको गिल्टी फील होती है। किनको होती है? जो पैसे उधार देते हैं ना और वो उनको होती है। बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं, उनको होती है अरे यार पैसे कैसे मांगे, सामने वाले को भले ही नहीं हो रही है, सामने वाले दोस्त को नहीं हो रही, सामने वाले रिश्तेदार को नहीं हो रही, लेकिन जिसने बेचारे ने पैसे दिए ना उसको और गिल्टी फील होती है, यार कैसे मांगू यार, वो क्या सोचेगा यार। देखिए अगर आपने पैसे दिए उधार, चाहे अपने दोस्त हो चाहे रिश्तेदार हो, और अगर आपको आवश्यकता पड़ रही है, if you have a need of money, आपको लग रहा है अब मुझे पैसे की जरूरत पड़ रही है, तो मांगने में बिल्कुल शर्म मत करें। और एक बात ध्यान रखना, जब आप पैसे मांगोगे और किसी की देने की नीयत नहीं होगी कोई, वो, वो उनका जवाब क्या होगा देखना, बहुत ही बड़ा मतलब एक इंटरेस्टिंग और एक सामने वालों को दबाने वाला जवाब होगा। क्या कहेंगे, हमारी स्थिति अभी नहीं यार, हमारी स्थिति होती तो आपको पैसे लौटा देते। जब पैसे मांगने जाते हैं ना दोस्त रिश्तेदार के, बहुत से जनों के जवाब ये होते हैं हमारी स्थिति नहीं यार, वो इमोशनली ब्लैकमेल करते, करते हैं, जब होगी तब दे देंगे। और ज़्यादा प्रेशर करते थे, क्या कहते हैं, खा के नहीं जा रहे हैं आपके पैसे दे देंगे, क्या खा के जा रहे हैं क्या, और उल्टे ऐसे और जो देने वालों को बेचारों को दबाते हैं। बहुत से जने क्या कहते हैं, हमारे पास पैसे नहीं है इसीलिए तो नहीं दे रहे हैं, होते तो आपको कब के दे देते, बेचारे को दबा देते। क्या करें और क्या, और उल्टा और, और क्या कहते हैं, तुम पैसे वाले हो इसलिए इतनी ऐंठ दिखा रहे हो, हमारे पास भी कभी पैसे होंगे हम भी आपको उधार देंगे। और What is this? बेचारे और तो उल्टे उसने पैसे दिए और आप उसको ही दबा के कह रहे हो आप। और क्या कहते पता होगा, खा के नहीं जा रहे हैं, आपके पैसे कितने खा के नहीं जाएंगे, पैसे दे के जाएंगे आपको। ये और, और साथ में भी हमारे भी दिन आएंगे, आज आपके दिन है तो हमारे भी दिन आएंगे, ऐसे उल्टे उल्टे जवाब देते हैं। तो आखिर दोस्त और रिश्तेदार को पैसे दे और जब ऐसे उल्टे जवाब दे तो उनसे पैसे कैसे मांगे? ये तीन या चार तरीके अपना लेना आप उनसे अगर पैसे मांगना हो तो। सबसे पहले तो पैसे दिए तो मांगने में शर्म मत करना। बहुत से जने तो पैसे उधार दे देते और फिर रिश्तेदार और दोस्तों से मांगने में शर्म करते हैं, गिल्टी फील करते हैं, यार मैं कैसे मांगू यार, उसमें शर्म मत करना। आपको पैसे की जरूरत पड़ रही है तो पैसे मांगिए, उनको बताइए कि नहीं यार आप मेरे को पैसे की जरूरत है, वाकई में नीड है, आप मुझे पैसे, पैसे दे दिए। सबसे पहले तो पैसे मांगने में कभी शर्म मत करें। सेकंड, अपनी जरूरत बताएं। आप वाकई में सामने वाले को ये बताए, दोस्त हो या रिश्तेदार, उसको बताए कि यार अब मेरे को भी पैसे की जरूरत पड़ रही है, अब मेरे भी वो पैसे वहां लग गए हैं, बीमारी में लग गए या बेटे की पढ़ाई में लग गए या मकान में लग गए, कहीं पे लग गए, सामने वाले को रीजन बताए, एग्जैक्ट रीजन बताए कि अब मेरे को वाकई में पैसे की जरूरत है, तू लौटा दे। चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे वो फ्रेंड हो या चाहे कोई भी हो, अपनी नीड बताए, अपनी जरूरत बताए। कभी-कभी ऐसे होता है कि सामने वाले की स्थिति वाकई में डिफिकल्ट होती है, टिपिकल होती है, वो दे नहीं सकता है, कोई बात नहीं। तो आप उसको ये बोले कि आ, तेरे पास अभी एक साथ पैसे देने की स्थिति नहीं है, तो तू ऐसा कर कि मुझे किस्तों में पैसा दे दे। कोई रिश्तेदार हो या दोस्त हो, उसको अगर आपने एक मुश्त पैसा दिया, एक साथ पैसा दिया, और अगर अभी उसकी स्थिति नहीं है तो उसकी स्थिति समझे और उसको कह देगा यार ठीक है तेरे पास नहीं है तो मुझे किस्तों में दे दे। अगर उसकी देने की नीयत होगी ना तो आपको किस्तों में पैसे दे देगा। और फिर भी नहीं देवे तो फोर्थ क्या करे, परिवार और रिश्तेदारों की मदद ले, दोस्तों की मदद ले। अगर आपने किसी रिश्तेदार को पैसे दिए और वो तरह तरह के नाटक कर रहा है पैसे नहीं देने में, नहीं लौटाने में, तो आप क्या करें, अपने दूसरे रिश्तेदारों से उस पर प्रेशर डलाएं कि यार एक तो मैंने इसको संकट में पैसे दिए, इसकी स्थिति देखी और आज ये पैसे देने में नाटक कर रहा है। तो आप, आप अपने समाज और अपने परिवार वालों का प्रेशर उस पर करें तो वो आपके पैसे लौटा देगा। या दोस्त है, कोई दोस्त आपका पैसा नहीं दे रहा, दे रहा है तो आप अपने और दूसरे दोस्तों से उसको कहकर उसको प्रेशर कराए कि यार नहीं यार अब तेरा टाइम हो गया और अब इनके पैसे लौटा दे, अब तेरे को पैसे लौटाने होंगे। या ये भी हो सकता है फिर वो कोई बिजनेस करता हो या कहीं पे भी कुछ भी करता हो तो या आप उससे कोई सामान ले आए या उस बिजनेस में उससे पैसे कटवा ले, ऐसे भी कर सकते हो। और सबसे पहले तो मैं उनको कहता हूँ, दोस्त और रिश्तेदार जो पैसे उधार लेते नहीं लौटाते उनको कहता हूँ, अरे यार जब वो सामने वाले ने आपका संकट देखा, आपकी परिस्थिति देखी और आपको पैसे दिए तो आपकी लाइबिलिटी बनती है कि यार समय पे पैसा दे दीजिए।
ठीक है, आपकी परिस्थिति है, नहीं दे पा रहे तो किस्तों में दे दे, या कोई ऐसी चीज उसको दे दे कि यार उस पैसे के बदले यार ये पैसे नहीं दिए रख ले। आप क्या देख रहे हो, वो तो मांगेगा ही नहीं, उसके भी परिवार है, उसकी भी ज़रूरत है, उसकी भी नीड है, उसके भी तो कहीं ना कहीं पैसे की ज़रूरत पड़ेगी ना। तो मैं इन दोस्तों और रिश्तेदारों को कहता हूँ, अगर आप किसी अपने दोस्त से पैसे लेते हो, आप अपने रिश्तेदार से कहीं पैसे लेते हो, तो समय पर लौटा देना। इससे आपकी जिम्मेदारी और आपकी साख हमेशा बनी रहेगी, वरना आप जीवन में कभी भी पैसे मांगने के लायक नहीं रहोगे।